हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? होप है गाइस आप सब ठीक होंगे। तो गाइस आज की जो वीडियो है उसमें हम बात करने वाले हैं कि अगर आप अपने voter id card में करेक्शन कराना चाहते हैं तो वो आप किस तरह करा सकते हैं। अगर आपके voter id card में आपका नाम गलत है या आपकी डेट ऑफ बर्थ गलत है या एड्रेस गलत है, कुछ भी आप जो करेक्शन कराना चाहते हैं voter id card में, तो वो आप ऑनलाइन घर बैठ के किस तरह करा सकते हैं, आज की वीडियो में गाइस मैं आपको लाइव प्रोसेस पूरा करके दिखाऊंगी। तो गाइज इससे पहले एक मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने आपको बताया था कि अगर आप न्यू voter id card को अप्लाई करना चाहते हैं तो वो आप किस तरह कर सकते हैं। ये वीडियो आपको ऊपर आई बटन में देखने के लिए मिल जाएगी, वहां जाकर आप इसे देख सकते हैं। तो गाइज बिना देरी किए हुए हम अपनी वीडियो को स्टार्ट कर देते हैं। पर हमेशा की तरह गाइज जो मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहा है, अगर उन्हें मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इसका बेल आइकन बटन दबा दीजिए, क्योंकि इसी तरह की लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन मैं हमेशा आपके लिए लेके आती रहूंगी। तो चलते हैं गाइज अपनी मोबाइल की स्क्रीन पर।
गाइस सबसे पहले तो आपको वोटर हेल्पलाइन ये वाली ऐप को गूगल प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर लेना है। मैंने पहले भी एक वीडियो बनाई थी जिसमें बताया था कि अगर आप new voter ID card apply करना चाहते हैं तो किस तरह इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं और किस में किस तरह आप इस ऐप में रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो आपको ये वीडियो जो मैंने आई बटन पर दे दी है, आप वहाँ पर जाके ये देख सकते हैं। तो गाइज़ यहाँ पर मैं ऐप को ओपन कर लेती हूँ। तो गाइज़ ये ऐप जो है मेरी ओपन हो गई है। उसके बाद आपको जो है लेफ़्ट साइड में एक्सप्लोर की ऑप्शन दिखाई दे रही है, आपने इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको सारी वोटर सर्विसेज दिखाई दे रही हैं। तो हमने क्लिक करना है correction of entries form number 18, तो यहाँ पे मैं क्लिक कर देती हूँ। उसके बाद गाइज यहाँ पे आपने कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे उसके बाद जो है अपने रजिस्ट्रेशन ऑफिस सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे मेरा जो है हिमाचल प्रदेश है, तो यहाँ पे मैं अपना सेलेक्ट कर लिया है। उसके बाद जो आपका स्टेट है वो आपने यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने अपनी स्टेट है जो सिलेक्ट कर ली है। तो गाइस इसके बाद यहाँ पे आपको अपना नेम देना है। यहाँ मैं अपना नेम दे देती हूँ। तो गाइज़ यहाँ पे मैंने अपना नेम दे दिया है। उसके बाद ऑटोमेटिक हिंदी में वो उठा लेगा। उसके बाद गाइज़ यहाँ पे जो है आपने अपना सरनेम देना है, तो यहाँ मैं अपना सरनेम दे देती हूँ। तो गाइज़ यहाँ पे मैंने है जो अपना सरनेम दे दिया है। उसके बाद आपको जो है पार्ट ऑफ इलेक्शन रोल, इन दोनों में से सीरियल नंबर भरिए या आप पार्ट ऑफ इलेक्शन रोल, ये इन दोनों में से आप जो सा भर फिल करना चाहते हैं वो आप यहाँ पे फिल कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं है जो अपना एक पार्ट ऑफ इलेक्शन फिल कर देती हूँ। तो गाइस जैसे ही मैंने स्कैन किया तो सारी वोटर हेल्पलाइन की सारी डिटेल्स जो है देखिए आपको इसमें शो हो रही है। मेरा नाम, एज, सब कुछ आपको इसमें दिखने लग जाएगा। इसके बाद जस्ट आपने चेक बॉक्स पे क्लिक कर देना है। उसके बाद गाइज यहाँ पे आपको ईमेल आईडी की ऑप्शन मिल रही है, यहाँ पे आप अपनी ईमेल आईडी डाल दीजिए। तो यहाँ पे मैं अपनी जो है ईमेल आईडी डाल देती हूँ। तो इसके बाद गाइज आपको यहाँ पे अपना नीचे मोबाइल नंबर डालना है।
तो यहाँ पे मैंने अपना मोबाइल नंबर फिल कर दिया है। तो गाइज़ यहाँ पे जो फॉर्म एट में आपको ऑप्शन दिखाई दे रही है कि आप क्या चेंज कराना चाहते हैं, इसमें से नेम, माई फोटोग्राफ, कुछ भी जो आप डेट ऑफ बर्थ चेंज कराना चाहते हैं या टाइप ऑफ रिलेशन चेंज कराना चाहते हैं, जो आप यहाँ पे चेंज कराना चाहते हैं वो आप यहाँ पे टिक कर देंगे। तो गाइज़ यहाँ पे मैंने नेम पे क्लिक कर दिया है। नेम के बाद यहाँ टाइप ऑफ रिलेशन, यहाँ पे भी मैं क्लिक कर देती हूँ। उसके बाद गाइज़ मैं यहाँ पे नेम जो है यहाँ पे भर देती हूँ। जैसे कि यहाँ पे मैंने जो नेम है वो ठीक कराना है, देविंदर। तो यहाँ मैं सरनेम इसका सही करके डाल देती हूँ क्योंकि मेरा जो सरनेम है कुमार है, पर यहाँ पर जो है मुझे वर्मा कराना है, तो यहाँ पर मैंने यहाँ वर्मा लिख दिया है। उसके बाद आपने यहाँ टाइप ऑफ रिलेशन क्या है, जैसे कि यहाँ मैं हस्बैंड सेलेक्ट कर लिया है। उसके बाद आपको है proof of change of name, यानी इसका कोई भी प्रूफ आपको यहाँ पे अटैच करना पड़ेगा। तो यहाँ पे गाइस यहाँ मैं प्रूफ को अटैच कर लेती हूँ। तो गाइज़ यहाँ मैंने जो है अपना प्रूफ अटैच कर दिया है। उसके बाद जो है आपने नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद गाइज़ यहाँ पे आपको जो एक ऑप्शन दिखाई दे रही है, इस चेक बॉक्स पे आपने क्लिक कर देना है। उस चेक बॉक्स पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको अपना प्लेस डाल देना है। तो यहाँ मैंने है जो अपना प्लेस डाल दिया है। तो गाइज़ इसके बाद जो है आपको जस्ट डन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपको अपने फॉर्म का प्रीव्यू दिखने लग जाएगा। इस फॉर्म को आपने एक बार चेक कर लेना है कि ये फॉर्म आपका बिल्कुल सही है। चेक कर लेने के बाद यहाँ पे आपको कंफर्म की ऑप्शन दिखाई देगी, तो यहाँ पर आपने जो है कंफर्म पे क्लिक कर देना है। तो गाइज़ यहाँ पर जो है मैंने कंफर्म पे क्लिक कर दिया है। उसके बाद गाइज़ ये देखिए यहाँ पर मेरे को मेरा जो फॉर्म है, जो एप्लीकेशन है सबमिट हो चुकी है। उसके बाद जो है गाइज़ यहाँ पर आप देख रहे हैं मेरे रेफरेंस आईडी नंबर मुझे आपको दे दिया गया है। तो यहाँ पे जो है आप मेरी रेफरेंस आईडी नंबर भी मुझे शो हो रही है। इसके बाद गाइज़ यहाँ पर आप ओके पे क्लिक कर दें। तो अगर आप इसका स्टेटस चेक करना चाहते हैं तो यहाँ दोबारा आप एक्सप्लोर पे जाएंगे। एक्सप्लोर पे जाने के बाद यहाँ पर आपको स्टेटस ऑफ एप्लीकेशन की ऑप्शन मिल जाएगी। यहाँ पे आपने क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद जो है आप जैसे ही अप्लाइड फॉर्म पे क्लिक करेंगे तो यहाँ को आपको रेफरेंस आईडी दिखाई दे रही है और फॉर्म नंबर एट दिखाई दे रहा है, जो अभी हमने लेटेस्ट फिल किया था। ये देखिए गाइस जो ये यहाँ पर फिल किया था यहाँ सब कुछ आपको शो हो रहा है। जो मेरा जो फॉर्म है वो सबमिट हो गया है। आपको यहाँ सारा स्टेटस शो होता रहेगा कि आपके फॉर्म की क्या स्टेटस चल रहा है इस टाइम। इस तरह गाइस आप घर बैठ के ऑनलाइन अपनी voter id card में करेक्शन करा सकते हैं।
होप है गाइस वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। अभी के लिए इतना ही गाइस, बाय बाय।